हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं सीडीपी के लिए 30 महत्वपूर्ण प्रश्न। कंप्लीट सीडीपी दोस्तों आपकी इसमें रिवीजन होगी। 30 प्रश्नों में लगभग 30 से 34 टॉपिक से हम लोगों ने क्वेश्चन यहाँ पे सिलेक्ट किए हैं। ये आपके UP TET के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, साथ में दोस्तों CTET के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा। तो अगर आप CTET और UP TET की तैयारी कर रहे हैं तो इन क्वेश्चंस को आपको करना चाहिए और ख़ुद से देखना चाहिए आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जैसे कि पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास के संबंध में सही नहीं है। विकास से संबंधित चार कथन दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा सही नहीं है। पहला दिया है विकास प्रतिमानों की कुछ निश्चित विशेषताओं की भविष्यवाणी की जा सकती है। देखिए ये वाला कथन बिल्कुल सही है, विकास प्रतिमानों की कुछ निश्चित विशेषताओं की भविष्यवाणी बिल्कुल की जा सकती है। दूसरा है विकास का उद्देश्य वंशानुगत संभावित क्षमता का विकास करना है। तो विकास का उद्देश्य दोस्तों वंशानुगत संभावित यहाँ शब्द लिख दिया, इसलिए यह कथन बिल्कुल सही हो गया है। तीसरा कथन है विकास के विभिन्न क्षेत्रों में संभावित खतरे नहीं होते हैं। चौथा कथन है प्रारंभिक विकास बाद के विकास से अधिक महत्वपूर्ण होता है। तो ये चौथा कथन भी दोस्तों सही है, लेकिन ये जो तीसरा कथन दिया है ये बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि विकास के विभिन्न क्षेत्रों में संभावित खतरे होते हैं, यहाँ पे लिखा है नहीं होते हैं और आपको सेलेक्ट करना है कौन सा कथन सही नहीं है। तो दोस्तों ये वाला कथन सही नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर थ्री के साथ हम जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। विकास का अर्थ है, चार ऑप्शन दिए हैं, परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, अभिप्रेरणा के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, या फिर परिपक्वता एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की श्रृंखला। देखिए दोस्तों विकास को हम परिपक्वता एवं अनुभव दोनों के साथ जब जोड़ेंगे सबसे बेस्ट वही होगा। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर होगा कि परिपक्वता एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तन की श्रृंखला को हम बोल सकते हैं विकास है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर के साथ जाएंगे। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, बाल विकास में चार ऑप्शन आपको दिए हैं। प्रक्रिया पर बल है, वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल है, गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन होता है, या उपयुक्त सभी। तो दोस्तों बाल विकास में गर्भावस्था से लेकर के किशोरावस्था तक का अध्ययन होता है। बिल्कुल करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर हम लोग लगाएंगे थ्री, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। आनुवांशिकता को डैश सामाजिक संरचना माना जाता है, गत्यात्मकता, स्थिर, प्राथमिक या फिर गौण। देखिए दोस्तों, आनुवांशिकता जो है एक स्थिर सामाजिक संरचना मानी जाती है, क्योंकि बच्चे को अपना माता-पिता के द्वारा आनुवांशिक गुण मिलते ही हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर जो चार ऑप्शन में हम फिल करेंगे, ये फिल करेंगे ऑप्शन नंबर दोस्तों टू। तो इसको राइट आंसर में आप फिल कर लीजिए ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए, सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण होता है पूर्व बाल्यावस्था के दौरान, प्रौढ़ावस्था के दौरान, व्यक्ति के पूरे जीवन में या किशोरावस्था के दौरान। देखिए दोस्तों, बात यहाँ पे सबसे अधिक गहन और जटिल समाजीकरण की हो रही है। तो जब हम सबसे गहन और जटिल समाजीकरण की बात करते हैं तब हम जाते हैं किशोरावस्था के दौरान। राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर बनेगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि जीन पियाजे द्वारा परिभाषित वह अवस्था जहां संरचनात्मक विकास बालक ने अपनी इंद्रियों के प्रयोग पर बाहरी दुनिया का पता लगाने के प्रयासों से होता है। मतलब जो आपका सेंसरी मोटर वाली जो अवस्था है उसके बारे में बात करी गई है। तो ज्ञानेंद्रिय अवस्था कहेंगे उसको, पूर्व परिचालन अवस्था कहेंगे, ठोस अवस्था कहेंगे या इनमें से कोई नहीं। तो उसको दोस्तों ऑप्शन नंबर फर्स्ट ज्ञानेंद्रिय अवस्था या फिर आप बोल सकते हो संवेदी गामक अवस्था, ऐसे कुछ भी बोल सकते हो। तो यहाँ पे right answer option number first होगा जो जीरो से दो साल की होती है पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के अकॉर्डिंग। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि कृतिका जो है वो दोस्तों अक्सर घर में ज़्यादा बात नहीं करती है, लेकिन विद्यालय में वह काफ़ी बात करती है। यह क्या दर्शाता है? विद्यालय हर समय बच्चों को खूब बात करने के अवसर देता है। शिक्षकों की यह मांग होती है कि बच्चे विद्यालय में खूब बात करें। कृतिका को अपना घर बिल्कुल पसंद नहीं है या फिर उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है। देखिए दोस्तों, यहाँ से बिल्कुल साफ जाहिर हो रहा है कि कृतिका अक्सर विद्यालय में ज़्यादा बात नहीं करती है, लेकिन विद्या सॉरी घर में ज़्यादा बात नहीं करती है, लेकिन विद्यालय में वह काफ़ी बात करती है। तो इसका मतलब है जो बाल केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत बताया गया है कि बच्चों के विचारों को मान्यता देनी चाहिए विद्यालय में, वैसा ही काम हो रहा है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर के साथ जाएंगे कि उसके विचारों को विद्यालय में मान्यता मिलती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखें दोस्तों, मानसिक आयु का प्रत्यय किसने दिया था? बिने साइमन ने, स्टर्न ने, टर्मन ने या फिर सिरिल बर्ट ने? अब बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। दोस्तों मानसिक आयु का जो प्रत्यय दिया था वो बिने साइमन ने दिया था। इसको भी आपको अच्छे से याद रखना है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये तो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है कि बुद्धि का कौन सा सिद्धांत सामान्य बुद्धि मतलब जर्नल, जर्नल वाली और विशिष्ट बुद्धि मतलब स्पेसिफिक वाली, जिसको जी एस की उपस्थिति का समर्थन करता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, नियम प्रतिकूल सिद्धांत, गिलफोर्ड के बुद्धि का सिद्धांत, स्पीयरमैन का द्विखंडित सिद्धांत या फिर वर्नोन का पदानुक्रमित सिद्धांत। तो दोस्तों आप सभी को पता है ये कौन सा हो जाएगा, स्पीयरमैन का द्विखंडित सिद्धांत। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, व्यक्ति के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? व्यक्तित्व के संबंध में कौन सा कथन असत्य पूछा गया है। पहला कथन दिया है व्यक्तित्व अपूर्व और विशिष्ट होता है, ये कथन तो दोस्तों सही है। व्यक्तित्व वंशानुक्रम और वातावरण की संयुक्त उपज है, ये कथन भी यहाँ पे सही हो जाएगा। व्यक्तित्व व्यक्ति के अर्धचेतन और अचेतन व्यवहार तक फैला रहता है, तो यहाँ पर ये कथन भी सही होगा। लास्ट वाला कथन कह रहे हैं कि व्यक्तित्व व्यक्ति के केवल बाहरी रूप तक सीमित होता है। दोस्तों व्यक्तित्व जो होता है व्यक्ति के बाह्य केवल बाहरी रूप तक सीमित नहीं होता है, तो यहाँ पे असत्य कथन सेलेक्ट करना है, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, क्योंकि ये कथन असत्य है व्यक्तित्व के बारे में। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अधिकांश बालक अपनी मातृभाषा कब सीख लेते हैं? एक वर्ष की आयु में, चार वर्ष की आयु में, छः वर्ष की आयु में, दो वर्ष की आयु में। तो दोस्तों जो आपका छः वर्ष की आयु में यहाँ पे राइट आंसर होगा बिल्कुल। कहीं कहीं आपको पाँच वर्ष की आयु में भी मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे जो क्वेश्चन आपका प्रीवियस पेपर में पूछा गया है वहाँ पे आंसर छः वर्ष की आयु में ही किया गया है ऑप्शन के अकॉर्डिंग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, व्यक्तियों में उत्पन्न विभिन्नताओं का लिंग जेंडर संदर्भित करता है, क्या संदर्भित करता है? शैक्षिक रूप से संदर्भ, देखिए व्यक्तियों में शैक्षिक रूप से उत्पन्न विभिन्नताओं को लिंग जेंडर संदर्भित रह करता है, या फिर भावात्मक रूप से, या जैविक रूप से, या सामाजिक रूप से। तो आप सभी को पता है दोस्तों व्यक्तियों में सामाजिक रूप से उत्पन्न विभिन्नताओं को लिंग जेंडर मतलब क्या करता है, संदर्भित करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर लगाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं, यह सिद्धांत संबंधित है। देखिए दोस्तों क्या कह रहा है, हम सभी अपनी बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं, यह सिद्धांत संदर्भित है व्यक्तित्व भिन्नता से, बुद्धि के सिद्धांत से, वंशानुक्रम से, पर्यावरण। तो आप सभी देख रहे हो यहाँ पे कि यहाँ पे भिन्नता के बारे में बात करी जा रही है कि बुद्धि, प्रेरणा, अभिरुचि आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं, तो बात यहाँ पे व्यक्तित्व भिन्नता से हो रही है। तो राइट आंसर हम किसके साथ जाएंगे, ऑप्शन नंबर फर्स्ट के साथ चले जाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस अभिक्षमता का, किस अभिक्षमता को ए एस टी के नाम से जाना जाता है? देखिए दोस्तों ए एस टी के नाम से किस अभिक्षमता को जाना जाता है ये आपको बताना है। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, चलिए बताएं कौन सा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
देखिए दोस्तों, पहला ऑप्शन है विभेदक अक्षमता, समा, सामान अक्षमता, अभिक्षमता, सर्वेक्षण परीक्षण या फिर व्यवसाय का विषमता, व्यवसाय की विषमता। देखें दोस्तों, जो ये आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे थ्री दिया गया है, यही इसका राइट आंसर होगा, अभिक्षमता सर्वेक्षण परीक्षण। ठीक है, क्योंकि इस परीक्षण में क्या होता है, परीक्षण की कई सारी श्रृंखलाएं होती हैं, फिर उनसे जो है अधिक क्षमता वाले क्षेत्र को पहचाना जाता है, तो इसे ही ए एस टी के नाम से जाना जाता है, अभिक्षमता सर्वेक्षण परीक्षण को। तो ऑप्शन नंबर थ्री के साथ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, निम्नलिखित मापन से स्तरों में सबसे अच्छा कौन है? निम्नलिखित मापन के स्तरों में सबसे अच्छा कौन सा है? नामिक मापन, अनुपात मापन, क्रमिक मापन या अंतराल मापन। तो देखें दोस्तों, इन चारों में से जो अनुपात मापन है उसका स्तर सबसे अच्छा है, इसमें त्रुटि की संभावना बहुत कम रहती है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर हम लोग टू के साथ चले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा विशिष्ट बालकों का प्रकार नहीं माना जाता है? धीमी गति से सीखने वाले बालकों को विशिष्ट बालकों के, विशिष्ट यहाँ कुछ स्पेशल नहीं बोला जाता है, जिनमें दोस्तों कुछ कमी होती उसकी बात करी जाती है। धी, मतलब धीमी गति से सीखने वाले, सृजनशील बालक, शारीरिक रूप से विकलांग या साधन संपन्न बालक। तो जो ये विशिष्ट बालकों की कैटेगरी है उसमें ये साधन संबंध संपन्न बालक जो होंगे वो नहीं आएंगे। तो यहाँ पे यही पूछा है कि कौन सा प्रकार नहीं माना जाता है, तो इनमें से ऑप्शन नंबर फोर ये नहीं माना जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, कमजोर वर्ग के बालक से आखिर क्या तात्पर्य है? ऐसे अभिभावक के बालक, ऐसे अभिभावकों के बालक से जिनकी वार्षिक आय कम है, वैसे अभिभावकों के बालक से जो वंचित वर्ग से हैं, ऐसे अभिभावकों के बालक से जो गरीबी रेखा के नीचे की सीमा में आते हैं, या फिर ऐसे अभिभावकों के बालकों से जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम सीमा की वार्षिक आय की सीमा से नीचे के वर्ग में आते हैं। तो दोस्तों हम कमजोर वर्ग को ये वाला जोड़ेंगे, राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर कि ऐसे अभिभावकों के बालक से जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम सीमा की वार्षिक आय की सीमा से नीचे वर्ग से आते हैं उनको कमजोर बालक की श्रेणी में रखेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि एक बच्चे को कॉपी में लिखने में विपरीत छवियां, दर्पण छवि जैसी क्या है गलतियां मिलती हैं, इस प्रकार का बच्चा लक्षण प्रदर्शित करता है। तो ये डिस्ग्राफिया का एक रीजन है दोस्तों, उसमें को हम अधिगम में अशक्तता बोलते हैं, मतलब अधिगम में कमी। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू पे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे आइए, प्रतिभावान बालक की बुद्धि लब्ध, देखिए टर्मन के अकॉर्डिंग 130 से ऊपर होते हैं, तो 130, 140, 125, 120 में 140 क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
चलिए आगे आइए। किसी भी परिस्थिति में समायोजित होने वाले बच्चों के लचीलेपन को के रूप में जाना जाता है। दोस्तों किसी भी परिस्थिति में समायोजित होने वाले बच्चों के लचीलेपन को हम लोग ढलनशीलता के रूप में जानते हैं। ये राइट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर फोर, ढलनशीलता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दुबले पतले एवं क्षीण शरीर तथा कमजोर हृदय वाले बच्चों को क्या कहा जाता है? समस्यात्मक बालक, अपंग बालक, पिछड़ा बालक या नाजुक बालक। अब चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो अपंग, पिछड़ा, नाजुक ये शब्द नहीं यूज करते हैं, उसको बोलते हैं समस्यात्मक बालक। ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट हो जाएगा, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए कि सामाजिक नियमों व कानूनों के विरुद्ध व्यवहार करने वाला बालक क्या कहलाएगा? पिछड़ा बालक कहलाएगा, मंद बुद्धि बालक कहलाएगा, जड़ बुद्धि बालक कहलाएगा या फिर बाल अपराधी कहलाएगा। तो दोस्तों इसको हम बाल अपराधी बोलेंगे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर होगा। ओके, चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए कि एक छात्र को मार्गदर्शन देने के लिए एक अध्यापक को जानना आवश्यक है अधिगम की कठिनाई को, उसके व्यक्तित्व को, उसके घर के वातावरण को, उपयुक्त सभी को। तो यहाँ पे दोस्तों एक छात्र को मार्गदर्शन देने के लिए एक अध्यापक को ये सभी चीज़ें जानने की आवश्यकता है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर लगाएंगे। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे देखिए, अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन क्या कहलाता है? स्मृति, सीखना, प्रेरणा या चिंतन। तो दोस्तों अगर बात हम अनुभवों द्वारा व्यवहार में परिवर्तन की कर रहे हैं, व्यवहार में परिवर्तन मतलब सीखना, तो अनुभवों द्वारा व्यवहार में परिवर्तन क्या कहलाता है? सीखना कहलाता है, ऑप्शन नंबर टू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संज्ञानात्मक संप्राप्ति का न्यूनतम स्तर है। देखिए दोस्तों संज्ञानात्मक संप्राप्ति का जो न्यूनतम स्तर है वो ज्ञान है, बोध है, अनुप्रयोग है या विश्लेषण है। तो एक एस ब्लूम थे, पहले हम यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिखा देते हैं, मैंने यहाँ पे नोट्स में लिखा भी है कि बेंजामिन एस ब्लूम ने दोस्तों शिक्षण के उद्देश्यों को तीन श्रेणी में बांटा था, संज्ञानात्मक क्षेत्र के उद्देश्य, भावात्मक क्षेत्र के उद्देश्य, साथ में मनोगत्यात्मक क्षेत्र के उद्देश्य, जिसमें से उन्होंने दोस्तों ये मनोगत्यात्मक को छह भागों में फिर बांटा। कौन-कौन से? ज्ञान, अवबोध, अनुप्रयोग, विश्लेषण, संश्लेषण, इसके अलावा मूल्यांकन। तो सबसे जो निम्नतम श्रेणी पे आता है वो ज्ञान, सबसे उच्चतम श्रेणी पे मूल्यांकन आता है। यही क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि संज्ञानात्मक संप्राप्ति का जो न्यूनतम स्तर है वो क्या कहलाएगा? वो ज्ञान कहलाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए कि बच्चे की जिज्ञासा शांत करनी चाहिए जब शिक्षक फुर्सत में हो, जब विद्यार्थी फुर्सत में हो, कुछ समय के पश्चात, तत्काल जब विद्यार्थी द्वारा जिज्ञासा की जाए। तो दोस्तों बच्चे की जिज्ञासा तब शांत करनी चाहिए तत्काल जब विद्यार्थी द्वारा जिज्ञासा की जाए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नवीन ज्ञान की प्राप्ति होती है ज्ञान स्थानांतरण के द्वारा, रटने के द्वारा, अनुभव के द्वारा, नवीन अर्थ ढूंढने के द्वारा।
नवीन अर्थ ढूंढने के द्वारा, उपयुक्त में से कोई नहीं। अब देखिए यहाँ पे आपसे चार ऑप्शन दे दिए गए हैं और आपसे इसका आंसर करेक्ट बताना है। तो दोस्तों नवीन ज्ञान की प्राप्ति अनुभव द्वारा होती है, तो इसको याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, संज्ञानात्मक विकास का अर्थ क्या है? अभियोग्यता का विकास, बच्चे का विकास, शारीरिक कौशल का विकास, व्यक्ति व्यक्तिगत विकास। तो दोस्तों ये जो संज्ञानात्मक विकास का अर्थ होता है वो होता है अभियोग्यता का विकास। ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट हो जाएगा right answer option number first. Question number second last आज का देखिए, कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया क्या है? प्रेरणा है, संवेदना है, सीखना है, प्रत्यक्षीकरण है। तो दोस्तों ये क्या है? ये प्रेरणा है। Right answer option number first. अब एक लास्ट क्वेश्चन है, वो आपके लिए है कि निम्नलिखित में से किस कारक का सीखने पर सबसे कम प्रभाव पड़ता है? थकान का, आयु का, रोग का या लिंग भेद का? इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में करके बताइएगा कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों ये रहे मोस्ट इंपॉर्टेंट तीस क्वेश्चन। इसी तरीके से हम डेली अपने चैनल पर आपको UP TET, CTET के लिए मॉक टेस्ट प्रोवाइड कराते रहेंगे, जिनसे आपका बेहतरीन रिवीजन होता रहेगा। तो दोस्तों अगर आपने सारे के सारे क्वेश्चन सही किए हैं तो कमेंट में बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जैसे डेली नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल पर मिलता रहे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही रखता हूँ, धन्यवाद।